Hello and welcome guys, आज हम बनाएंगे HOMEMADE MAYONNAISE. बिल्कुल मार्केट जैसी EGGLESS MAYONNAISE बनाकर हम तैयार करते हैं। सबसे पहले हम एक तपेली ले लेते हैं। हम थोड़ी सी MAYONNAISE बनाएंगे जितनी एक दिन में दो तीन दिन में यूज़ हो चुके। ताज़ी ताज़ी MAYONNAISE बनाइए और ताज़ी ताज़ी खाइए, इसलिए आप ज़्यादा मत बनाइए। और आपको अगर ज़्यादा बनानी है तो आप क्वांटिटी डबल कर लीजिए। सबसे पहले मैंने वन फोर्थ कप दूध लिया है। बिल्कुल चिल्ड बर्फ़ जैसा दूध होना चाहिए, मतलब बर्फ़ जमी हुई नहीं होनी चाहिए, पर बर्फ़ जैसा ठंडा होना चाहिए। इतना चिल्ड आप दूध ले लीजिए। इसके बाद हम इसमें वन एट टी स्पून शुगर, मतलब एक चम्मच का आठवां हिस्सा, इतनी ही हमें शुगर डालनी है। वन फोर्थ टी स्पून सॉल्ट, चौथा हिस्सा नमक, हाफ टी स्पून विनेगर। अब आप सोचेंगे विनेगर डालने से दूध फट जाएगा, पर इसमें विनेगर ज़रूरी है इसलिए हम इसमें डालेंगे। और वन फोर्थ कप हम पहले इसमें बिल्कुल बिना फ्लेवर वाला ऑयल डालेंगे। बिल्कुल ऑयल डालना है हमें, फ्लेवर वाला मत लीजिएगा। अब हम इसे बीट करेंगे वन की स्पीड पर। इसे बनने में कम से कम पंद्रह मिनट लग जाते हैं। धीरे धीरे बीट करना पड़ता है, रुकना पड़ता है। आपके पास बीटर नहीं हो तो आप इसको मिक्सर में भी बना सकते हैं। मिक्सर में धीरे धीरे फेंटते जाइए और खोलते जाइए, हिलाते जाइए। बस इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, धीरे धीरे करिएगा। अब हम इसमें वन फोर्थ कप और ऑयल डालेंगे हम इसमें, पर अब धीरे धीरे मिलाएंगे हम इसमें। कुल मिला के हमको आधा कप तेल लग जाएगा। देखिए मैं कैसे बिल्कुल धीरे धीरे थोड़ी थोड़ी देर बीट करते जाइए, थोड़ी थोड़ी देर में मिलाते जाइए। अगर आपका दूध कभी बीच में ऐसा लगे कि अब नहीं फेंटा रहा है, नहीं हो रहा है गाढ़ा, तो इसको आप वापस थोड़ी देर के लिए फ्रीज में रख दीजिए और फिर फेंटिए। उससे आपका दूध अच्छा और अच्छा फटाफट से हो जाएगा। देखिए एक बार हम इसकी कंसिस्टेंसी देखते, देखिए थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा हो चुका है। अब हम इसको थोड़ा धीरे से और बीट करते हैं। मिक्सर में भी आप इसी प्रकार बिल्कुल थोड़ी थोड़ी देर रुकते जाइए, थोड़ी थोड़ा तेल मिलाते जाइए और पीसते जाइए उसको। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल का बटन ज़रूर दबाएं ताकि आगे आने वाले सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको ऐसे ही मिलते रहें। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी वैसे बहुत कुछ अच्छी हो चुकी है। ऑयल इसमें पूरा मिक्स हो चुका है। सबसे पहले तो ऑयल ही मिक्स हो चुका है। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी अच्छी हो चुकी है, थोड़ा सा कम रहेगा, उसके बाद इसको हम फ्रिज में रखेंगे तो अच्छा गाढ़ा हो जाएगा। देखिए फ्रिज में रखने के बाद ये कितना अच्छा गाढ़ा हो चुका है।
अगर आपका फिर भी पतला रह जाता है तो आप एक बार मिक्सर में इसको घुमा लीजिए, बिल्कुल सेम कंसिस्टेंसी आ जाएगी गारंटी से। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। देखिए मैं आपको थाली में लेकर बताती हूँ, प्लेट में। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल मार्केट जैसी है ना। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। हमारी MAYONNAISE बनकर तैयार है।